साथियों 21 वी सदी में आत्म निर्वर भारत के लिए आत्म विश्वासी युवा ये इसकी पहली शर्त है बहुत जरूरी है ये आत्म विश्वास फिटनेस से बढ़ता है एजुकेशन से बढ़ता है स्कील और उचीत अवसरों से आता है आज सरकार बेश के युवाओं के लिए जरूरी इनी पहलूओं पर काम कर रही है और इसके लिए सिस्टम में हमें हर जरूरी रिफॉंस भी किये जा रहे है हजारों अटल टिंकरिंग लैब से लेकर के बड़े आधुनिक शिक्षा समस्तान तक स्कील इंडिया मिशन से लेकर मुद्रा जैसी योजनाओं तक सरकार हर दिशा में प्रयास कर रही है आज फिटनेस और स्पोर्स को भारत में अभुत्पुर्व प्रात्विक्ता दी जा रही है फिट इंडिया भियान और खेलो इंडिया भियान देश के गाउं गाउं में बहतर फिटनेस और बहतर टैलेंड को प्रोचाइट कर रहा है फिट इन्डिया भ्यान और योग को प्रोचान देने के लिए तो NCC में भी विशेश कारकम चलते हैं नई नेशनल एजुकेशन पॉलिशी के माध्यम से भारत के एजुकेशन सिश्ट्रिक को भी प्री नर्सरी से लेकर प्रीटरी तक स्टूडेंट सेंट्रिक बनाया जा रहा है अपने बच्चों को युवा सांत्यों को अनावश्यक दबाव से मुक्त करके उसकी अपनी इच्छा अपनी रूची के हिसाब से आगे बढ़ने के लिए माहोल बनाया जा रहा है खेती से लेकर स्पेस सेक्टर तक हर स्टर पर युवा टैलेंट के लिए युवा उद्द्यम्यों के लिए अवसर दिये जा रहे है आप इन अवसरों का जितना लाप उठाएंगे उतना ही देश आगे बढ़ेगा हमें वयम राष्ट जागरयाम इस वैदिक आहमान को 21 सदी की युवा उर्जा का उद्गोष बढ़ाना है हमें इदम राष्टा है इदम नममा यानि ये जीमन राष्ट को समर्पित है इस भावना को आत्मसात कर रहा है हमें राष्ट हिताय राष्ट सुखायच का संकल्प लेकर प्रतेग देश वाजी के लिए काम करना है आत्म बद सर्वभूतेशू और सर्वभूत हितेरता यानि सबका साथ सबका विकास सबका विश्वात के मंत्र के साथ हमें आगे बढ़ना है अगर हम इन मंत्रों को अपने जीवन में उतारेंगे तो आत्म निर्भर भारत के संकल्प के सिद्धी में बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा